नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त pradeepkumarbangde। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है जिस कार्यक्रम का नाम है आपकी फरमाइश। दोस्तों, आपकी फरमाइश में मैं आज आपकी एक फरमाइश पूरी करने जा रहा हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा ऐसी अनोखी कहानी, दीवाली के दिन हम लक्ष्मी माता के साथ श्री गणेश जी की पूजा क्यों करते हैं। बहुत ही रोचक कहानी है दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा इसके पीछे क्या कारण है। दिवाली के अलावा इस त्यौहार को कौमुदी महोत्सव भी कहा जाता है। लेकिन क्या आपने ये जानने की कोशिश की है कि आखिर दिवाली के दिन श्री गणेश जी और माँ लक्ष्मी की पूजा क्यों की जाती है, या इस पर्व से क्या संबंध है? वैसे भी सभी धर्म कार्य में गणेश जी के साथ तो गौरी जी का पूजन होता ही है, लेकिन दिवाली पर श्री गणेश जी के साथ माँ लक्ष्मी का पूजन क्यों किया जाता है? पूर्वजों और पंडितों और कई पौराणिक कथाओं में इस कहानी का जिक्र है कि आखिर गणेश जी और लक्ष्मी जी एक साथ क्यों पूजे जाते हैं। आज मैं वो आपको कहानी बताता हूँ। पौराणिक ग्रंथों में एक कथा में प्रमाण मिलता है कि लक्ष्मी जी की पूजा गणेश जी के साथ क्यों की जाती है। एक बार एक वैरागी साधु को राज सुख भोगने की लालसा हुई। उसने लक्ष्मी जी की आराधना की। उसकी आराधना से लक्ष्मी जी प्रसन्न हुई तथा उसे साक्षात दर्शन देकर वरदान दिया कि उसे उच्च पद और सम्मान प्राप्त होगा। दूसरे दिन वह वैरागी साधु राजा दरबार में पहुंचा। वरदान मिलने के बाद उसे अभिमान हो गया। उसने राजा को धक्का मारा, जिससे राजा का मुकुट नीचे गिर गया। राजा व उसके दरबारी गण उसे मारने के लिए दौड़े, परंतु इसी बीच राजा के गिरे हुए मुकुट से एक काला नाग निकलकर भागने लगा। सभी चौंक गए और साधु को चमत्कारी समझकर उसकी जय जयकार करने लग गए। राजा के प्रसन्न होकर साधु को मंत्री बना दिया, क्योंकि उसी के कारण राजा की जान बच गई थी। साधु को रहने के लिए अलग से महल दिया गया। वह शान से रहने लगा। राजा को एक दिन वो साधु भरे दरबार से हाथ खींचकर बाहर ले गया। ये देखकर दरबारी जन भी पीछे पीछे भागने लगे। सभी के बाहर जाते ही भूकंप आया और भवन खंडहर में तब्दील हो गया। उसी साधु ने सबकी जान बचाई। अतः साधु का मान सम्मान बढ़ गया, जिससे उसमें अहंकार की भावना विकसित हो गई। राजा के महल में एक गणेश जी की प्रतिमा थी। एक दिन साधु ने वह प्रतिमा ये कहकर वहाँ से हटवा दी कि ये प्रतिमा देखने में बिल्कुल ठीक नहीं है। साधु के इस कार्य से गणेश जी रोष्ट हो गए। उसी दिन से उस मंत्री बने साधु की बुद्धि बिगड़ने लगी। वह उल्टा पुल्टा करने लगा। तभी राजा ने उस साधु से नाराज़ होकर उसे कारागार में डाल दिया। साधु जेल में पुनः लक्ष्मी जी की आराधना करने लगा। लक्ष्मी जी ने दर्शन देकर उससे कहा कि तुमने गणेश जी का अपमान किया है, अतः गणेश जी की आराधना करके उन, उन्हें प्रसन्न करो। लक्ष्मी जी का आदेश पाकर वह गणेश जी की आराधना करने लगा। इससे गणेश जी का क्रोध शांत हो गया। गणेश जी ने राजा के स्वप्न में आकर कहा कि साधु को पुनः मंत्री बनाएँ। राजा ने गणेश जी के आदेश का पालन किया और साधु को मंत्री पद देकर सुशोभित किया। इस प्रकार लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा एक साथ होने लगी। बुद्धि के देवता गणेश जी की भी उपासना लक्ष्मी जी के साथ अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि यदि लक्ष्मी जी आ भी जाए तो बुद्धि के उपयोग के बिना उन्हें रोक पाना मुश्किल है। इस प्रकार दिवाली की रात में लक्ष्मी जी के साथ गणेश जी की आराधना की जाती है। बहुत सारी मान्यता है। एक मान्यता ये भी है कि दीपावली पर लक्ष्मी जी के साथ गणेश जी का पूजन करने में संभवतः एक भावना ये भी कही गई है कि माँ लक्ष्मी अपने प्रिय पुत्र की भांति हमारी भी सदैव रक्षा करे, हमें भी उनका स्नेह और आशीर्वाद मिलता रहे। लक्ष्मी जी के साथ गणेश पूजन में इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि गणेश जी को सदा लक्ष्मी जी की बाईं ओर रखें। आदिकाल से ही पत्नी को वामांगी कहा गया है। सदैव बाएँ स्थान पत्नी को दिया जाता है। अतः पूजा करते समय लक्ष्मी गणेश को इस प्रकार से स्थापित करें कि लक्ष्मी जी सदा गणेश जी के दाहिनी ओर ही रहे, तभी पूजा का पूर्ण फल प्राप्त होता है।
तो दोस्तों, आपको ये रोचक कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी और अब आपको पता चल गया होगा कि क्यों जो है लक्ष्मी पूजा दीवाली के दिन जो है गणेश जी और लक्ष्मी जी की पूजा एक साथ की जाती है। तो दोस्तों, इसी के साथ इस कार्यक्रम से जाने की मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।